SKIL Infrastructure का ये शेयर अभी छः रुपये चालीस पैसे के ऊपर आ चुका है। तो यहाँ पर देखिए, अभी फ़िलहाल तो इसकी जो ट्रेडिंग है वो क्लोज है, मतलब कि बाय भी नहीं कर सकते और सेल भी नहीं कर सकते। लेकिन कुछ लोग ऐसे होते हैं जो इस स्टॉक को बाय कर लेते हैं जब इसकी ट्रेडिंग स्टार्ट है उस टाइम। तो उनको क्या मिलता है, वीडियो को पूरा देखिए, आपको सब कुछ समझ में आ जाएगा। यहाँ पर हंड्रेड परसेंट सही इन्फॉर्मेशन आपको मिलेगी। तो मेरी बात ध्यान से समझिए, सुनिए और समझिए। और यहाँ पर देखिए ज़रूर कि यहाँ पर मैं कहना क्या चाहता हूँ, क्योंकि जो नए इन्वेस्टर है वो गलती, एक ही गलती कर देते हैं। वो गलती क्या नतीजा ये होता है कि आखिर में उनका पैसा लॉस में ही जाता है। अब यहाँ पर देखिए, ये स्टॉक तो छः रुपये चालीस पैसे पर है, लेकिन यही स्टॉक देखा जाए तो एक टाइम ऐसा था ये स्टॉक नौ रुपये तक पहुँचा था, दो हज़ार चौबीस में ही पहुँचा था जनवरी में। उसके बाद देखिए मार्च में देखिए ये स्टॉक सात पर, फिर देखिए यहाँ पर ये स्टॉक कहाँ पर आ गया था, पाँच पर भी आया था। उसके बाद फिर से प्राइस बढ़ रही थी। तो जो रिटेल के नए इन्वेस्टर आते हैं वो गलती यहाँ पर ही कर देते हैं, इसको बाय कर लेते हैं। क्यों बाय करते हैं मैं आपको बताता हूँ। वो बाय इसलिए करते हैं कि ये स्टॉक चालीस रुपये से ज़्यादा की प्राइस में एक टाइम ऐसा था कि ये स्टॉक कितने में मिलता था, यहाँ पर देखिए फोर्टी फाइव रुपीज़ के ऊपर दो हज़ार अठारह में ही मिलता था। अब देखिए पाँच छः साल के बाद ये स्टॉक छः रुपये पर आया है, तो इसको बाय कर लेंगे तो ये फिर से चालीस तक जाएगा, हमें डबल रिटर्न मिलेगा। लेकिन ऐसा नहीं होता, स्टॉक तो गिरा है उसका कोई कारण तो ज़रूर होगा। और जो स्टॉक ऊपर से नीचे आते हैं वो कभी फिर से ऊपर नहीं जाते, वो जाते हैं तो सिर्फ स्टॉक मार्केट से आउट हो जाते हैं। और देखिए ये स्टॉक स्टॉक मार्केट से आउट होने की तैयारी में भी था, लेकिन अभी स्टॉक मार्केट से आउट नहीं हुआ है, सिर्फ इसकी जो ट्रेडिंग चल रही थी उसको सस्पेंड कर दिया गया है क्योंकि बाय सेल नहीं कर सकते। अब देखिए यहाँ पर ये तो फिर से स्टार्ट होगा, लेकिन कब होगा वो नहीं मैं बता सकता, क्योंकि ये कब तक ऐसा चलता रहेगा ट्रेडिंग क्लोज वो नहीं कह सकते। अब यहाँ पर देखिए स्टॉक कहाँ पर था? सात रुपये बारह तेरह, यहाँ पर देखिए ये स्टॉक चालीस से गिरा है, मतलब कि ये स्टॉक ने काफ़ी अच्छा ही प्राइस से ये नीचे आया है और लगातार नीचे ही रहा है। तो ये स्टॉक के अंदर इन्वेस्ट करोगे तो आपको कुछ मिलने वाला है नहीं, क्योंकि जो प्राइस गिरी थी वो लोअर सर्किट लगाते लगाते ही गिरी थी। तो यहाँ पर तो कोई दम है नहीं। अब यहाँ पर देखिए छः चालीस, अब इस यहाँ पर लोअर सर्किट और अपर सर्किट लगा नहीं है। छः लाख से ऊपर का वॉल्यूम अभी चल रहा है। इसको देखें तो मैं आपको बता देता हूँ कि बाय सेल करने में कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी, लेकिन ट्रेडिंग अभी क्लोज है, मतलब कि फिर भी बाय सेल तो कर नहीं पाओगे। पहले से बाय करके रखा है तो सेल नहीं कर पाओगे। अब इसका फंडामेंटल कितना स्ट्रॉन्ग है वो देख लेते हैं। तो हंड्रेड करोड़ से ऊपर किसकी मार्केट कैप है, तो यहाँ पर देखिए ये थोड़ा सा कंप्लीट है पॉइंट है, आर ओ ई भी कंप्लीट है। यहाँ पर डिविडेंड नहीं मिलता, फेस वैल्यू देखिए दस रुपीस, ये भी कंप्लीट है। और यहाँ पर देखिए पी रेशियो ये भी कंप्लीट। तो ये फंडामेंटल तो कंप्लीट है इसका, ऐसा नहीं है कि फंडामेंटल कमज़ोर है, ऐसा भी नहीं है। लेकिन अब देखते हैं इसका फाइनेंशियल कितना कंप्लीट है, तो फाइनेंशियल भी कंप्लीट होना चाहिए। अब देखिए यहाँ पर रेवेन्यू कभी सत्तर करोड़ का भी रेवेन्यू है, कभी बारह करोड़ का रेवेन्यू है, तो ये रेवेन्यू काफ़ी ज़्यादा कम होता रहता है। चलो इसको हम इग्नोर कर दें। तो देखिए प्रॉफिट की बात, तो प्रॉफिट कितना किया है, पिछले साल प्रॉफिट किया था एक हज़ार करोड़ का, पिछले साल एक हज़ार करोड़ का प्रॉफिट किया था। तो इसके हिसाब से हो सकता है ये स्टॉक की प्राइस बढ़े, लेकिन अब नेटवर्क देखते हैं ये थोड़ी बहुत ही कम हो चुकी है। अब यहाँ पर देखिए प्रमोटर्स की होल्डिंग फिफ्टी परसेंट से ज़्यादा है, यहाँ पर भी फिफ्टी परसेंट से ज़्यादा थी एक साल पहले भी। लेकिन देखिए यहाँ पर दो हज़ार चौबीस की बात नहीं है, दो हज़ार तेईस का ही यहाँ पर डेटा अवेलेबल है। मतलब कि अब क्या होगा किसी को नहीं पता, लेकिन मैं आपको बता देता हूँ जब ये स्टॉक के अंदर आखिर में सितंबर में जो हुआ है वो बता देता हूँ। फॉरेन इन्वेस्टर्स का यहाँ पर इन्वेस्टमेंट शुरू हुआ था, तो ये देखिए यहाँ पर छः परसेंट का है, मतलब कि हो सकता है ये स्टॉक थोड़ा सा ऊपर जाए, लेकिन ये ऊपर गया भी था। देखिए शायद ये हो सकता है फॉरेन के इन्वेस्टर्स ने अपना प्रॉफिट बुक किया, ये भी हो सकता है।
यहाँ पर देखिए ये वाला ग्राफ अगर देखें तो सही इन्फॉर्मेशन यहाँ से निकल आएगी। देखिए अपर सर्किट तीन रुपये का स्टॉक अपर सर्किट लगाते लगाते कहाँ तक पहुँचा, नौ रुपये तक। यहाँ पर देखिए नौ रुपये तक पहुँचा है अपर सर्किट लगाते लगाते, फिर देखिए लोअर सर्किट लगाते लगाते। इस प्रकार का अगर आपको ग्राफ दिखाई दे तो समझ लीजिए अपर सर्किट है, लोअर सर्किट है। ये बहुत ज़्यादा ही रिस्की है, इसके अंदर तो इन्वेस्ट करना ही नहीं है। अगर इसके अंदर इन्वेस्ट करना है तो अपने रिस्क पर कर सकते हैं, लेकिन क्या होगा किसी को नहीं पता। ये स्टॉक फिर से पंद्रह तक जाएगा, ऐसा कब होगा मैं आपको बता देता हूँ। लेकिन ये एजुकेशन पर्पस के लिए जानकारी है, तो ऐसा मत सोचिए कि ये स्टॉक वहाँ तक जाएगा ही और ऐसा ही होगा, ऐसा कोई नहीं बता सकता, क्योंकि ये मुझे नहीं पता कि इस कंपनी के अंदर आने वाले टाइम में क्या होगा। लेकिन जितना मैंने रिसर्च किया पेनी स्टॉक का, उसके बाद यही जानकारी निकल के आती है ऐसे पेनी स्टॉक की, जो जानकारी मैं आपको दे रहा हूँ, ध्यान से इसको समझिए। प्रमोटर्स यहाँ पर कितने हैं, फिफ्टी परसेंट से ज़्यादा का प्रमोटर्स होल्ड करके बैठे हैं, मतलब कि फिफ्टी परसेंट यहाँ पर प्रमोटर्स की होल्डिंग मौजूद है, लेकिन स्टॉक गिर चुका है। देखिए पेनी स्टॉक बन गया है, लेकिन यहाँ पर देखिए जब ये स्टॉक मार्केट में आई थी तो ट्वेंटी रुपीज़ पर थी दो हज़ार सोलह में, तो ये ट्वेंटी रुपीज़ के ऊपर दो हज़ार सोलह में थी, तो हो सकता है ये स्टॉक बारह तक चला जाए। लेकिन कब ये बारह तक जाएगा मैं आपको बता देता हूँ। ऐसी जानकारी किसी और चैनल के ऊपर आपको नहीं मिलेगी, और ये सिर्फ एजुकेशन पर्पस के लिए ये जानकारी आपको दे रहा हूँ, क्योंकि ऐसी जानकारी कोई नहीं देता। ये देखिए ये स्टॉक बारह तक क्यों जाएगा, तो मैं आपको बता देता हूँ ये बारह तक क्यों जाएगा आने वाले टाइम में। अगर प्रमोटर्स को अपनी होल्डिंग को अगर कम करना है या फिर होल्डिंग को सेल करना है तो वो लोग क्या करेंगे, इस टाइम इसको सेल करने के लिए जाएंगे तो वो लॉस में रहेंगे। प्रमोटर्स किस में रहेंगे, लॉस में। तो वो लोग क्या करेंगे, स्टॉक को, या फिर आपको बता दूं कि प्रमोटर्स और ऑपरेटर्स की मिली भगत से स्टॉक में पंप होता है। कैसे, पहले ऑपरेटर्स करोड़ों का इन्वेस्टमेंट कर देते हैं, उसके बाद एड रन करते हैं। उस एड के माध्यम से रिटेल के जो नए इन्वेस्टर्स हैं उनको लगता है कि यहाँ पर काफ़ी तेज़ी आई है, पिछले एक महीने से यहाँ पर अपर सर्किट ही लगे जा रहा है।
उतना ही नहीं, उतना ही नहीं, यहाँ पर देखिए दिखाएगा वॉल्यूम भी ज़्यादा हो चुका है इस स्टॉक के अंदर, तो ये स्टॉक तो भागेगा ही। और यहाँ पर दिख रहा है आपको पिछले साल प्रॉफिट भी किया है, बहुत सारा प्रॉफिट। देखिए एक हज़ार करोड़ का प्रॉफिट पिछले साल किया है। ऐसा दिखाकर इस स्टॉक के अंदर क्या चलेगा, बाइंग चलेगा। उसकी वजह से ये स्टॉक बारह तक पहुंचेगा, बारह तक पहुंचेगा, फिर प्रमोटर्स भाग जाएंगे क्योंकि उनको प्रॉफिट हो गया। फिर स्टॉक फिर से गिरेगा, ऐसा गिरेगा कि लोअर सर्किट लगाते लगाते पाँच पर आ जाएगा। लेकिन ये जानकारी मैंने एजुकेशन पर्पस के लिए दी है, तो ऐसा मत सोचिए कि ये बारह तक जाएगा ही, क्योंकि मैं आपको सिखाने के लिए ये चैनल बनाया है कि प्रमोटर्स ऐसा काम करते हैं। ये प्रमोटर्स ऐसा काम करेंगे ऐसा मैं नहीं कह सकता। तो वीडियो को पूरा देखिए, अभी मैं आपको जानकारी देता हूँ। ये स्टॉक ट्वेंटी तक भी पहुँच सकता है क्योंकि ट्वेंटी रुपीज़ से ही शुरू हुआ है, ट्वेंटी से ही, तो ये फिर से ट्वेंटी तक जाएगा, फिर गिर जाएगा, क्योंकि अगर यहाँ पर पंपिंग डंप होती है तो। क्योंकि जितने मैंने जो पेनी स्टॉक को रिसर्च किया उसमें ऐसा ही हुआ है। मैंने दस पंद्रह स्टॉक ऐसे निकाले बहुत रिसर्च करके, उनका वॉल्यूम चेक किया, उसमें जब प्राइस ज़्यादा थी, मतलब कि जहाँ पर स्टार्ट थी इसकी प्राइस, देखिए यहाँ पर ट्वेंटी पर है, तो वहाँ से स्टॉक गिर जाते हैं। फिर क्या होता है, स्टॉक उस प्राइस जो पहली प्राइस थी वहाँ पर फिर से आता है स्टॉक। यहाँ पर देखिए ट्वेंटी है, लेकिन कोई दूसरा स्टॉक होगा तो उसकी कोई अलग प्राइस होगी, वहाँ पर स्टॉक फिर से आता है इस तरीके से, फिर वहाँ से गिर जाता है। उस, उस साल ही क्या होता है, प्रमोटर्स की होल्डिंग जीरो हो चुकी होती है या फिर ट्वेंटी परसेंट हो चुकी होती है। ऐसे पेनी स्टॉक मैंने देखे, उसके बाद ही रिसर्च करके आपको बता रहा हूँ कि इस तरीके से होता है। और ये स्टॉक आने वाले टाइम में बारह तक जाएगा भी। क्यों जाएगा? क्योंकि प्रमोटर्स को अपनी होल्डिंग कम करनी है, तो ये बारह तक ले ही जाएंगे। लेकिन उसमें क्या होगा, रिटेल के इन्वेस्टर आएंगे, फंस जाएंगे, बारह तक स्टॉक पहुंचे ना पहुंचे, ग्यारह पर से ही ये लोअर सर्किट लगाना शुरू कर दे, तो जितने भी रिटेल के इन्वेस्टर है वो फंस जाएंगे और उनको लॉस हो जाएगा। लेकिन प्रमोटर्स प्रॉफिट में ही रहेंगे, लेकिन उतने प्रॉफिट में नहीं रहेंगे क्योंकि ट्वेंटी तक तो स्टॉक की प्राइस जाएगी नहीं। और अगर जाती है तो मैं आपको बता देता हूँ, मैं आपको एडवाइस नहीं दूंगा कि इसको बाय कीजिए, लेकिन अगर आपको बाय करना ही है तो मैं आपको बता देता हूँ, पाँच हज़ार से ज़्यादा का इसके अंदर इन्वेस्ट बिल्कुल भी मत कीजिए, नहीं तो आपको लॉस होगा।
लेकिन पाँच हज़ार का इन्वेस्ट करोगे तो ये बारह तक पहुंचेगा तो आपको दस हज़ार मिलेंगे। तो ये भी तो बहुत कम है। इसलिए यहाँ पर ज़्यादा क्वांटिटी बाय करना भी रिस्क है, कम क्वांटिटी बाय करेंगे तो ज़्यादा रिटर्न नहीं मिलेगा, वहाँ पर भी हमें रिस्क ही है और टाइम वेस्ट होगा। तो ये स्टॉक इन्वेस्ट करने के लिए योग्य नहीं है, मत कीजिए इसे स्टॉक के अंदर इन्वेस्ट, अपना पैसा बर्बाद मत कीजिए। अगर ये जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।